StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. How is the Indus Valley Civilization still alive? Welcome to StudyIQ IAS. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आप indus valley civilization के बारे में तो जानते ही हैं। मेसोपोटामिया और इजिप्शियन सिविलाइजेशन के साथ indus valley civilization विश्व की सबसे पुरानी सिविलाइजेशंस में से एक मानी जाती है। परंतु indus valley civilization के कल्चरल एलिमेंट्स की कंटिन्यूटी इसे बाकी दोनों समकालीन सभ्यताओं से अलग बनाती है। एक ओर जहां मेसोपोटामियाई और इजिप्शियन सिविलाइजेशन का पतन होने के बाद इन सभ्यताओं के सांस्कृतिक तत्व इनके साथ ही नष्ट हो गए थे, वहीं indus valley civilization के सांस्कृतिक तत्व बाद में आने वाली सभ्यताओं में भी कंटिन्यू रहे। बल्कि ये कहना ज्यादा सही होगा कि indus valley civilization के कल्चरल एलिमेंट्स इस सभ्यता के डिक्लाइन के 5000 वर्षों बाद आज भी हमारी संस्कृति में जीवित हैं और हमारे सांस्कृतिक जीवन का अभिन्न हिस्सा हैं। आज हम आपको indus valley civilization के ऐसे ही कुछ अनोखे religious and social cultural element से रूबरू करवाएंगे जो हमारे खुद के जीवन का हिस्सा बन चुके हैं और इनके indus valley civilization के साथ कनेक्शन पर हम ध्यान भी नहीं देते। आज से 5000 साल पहले हमारे पूर्वजों ने तब की टेक्नोलॉजी के साथ जो कुछ अचीव किया था वो अपने आप में आश्चर्यजनक है। indus valley civilization के हमारे पूर्वजों ने ऐसी कई चीजों का आविष्कार किया था जिनका उपयोग हम आज भी करते हैं। फिर चाहे वो ग्रिड पैटर्न पर बसे शहर हों, ड्रेनेज सिस्टम हो, कंस्ट्रक्शन में पक्की ईंटों का प्रयोग हो, मेजरमेंट टूल्स हो, ज्वेलरी हो, डेली बेसिस पर प्रयोग किए जाने वाले बर्तन हो या फिर बच्चों के खिलौने हों, इन सभी में हमें indus valley civilization का इन्फ्लुएंस दिखाई देता है। आइए सबसे पहले देखते हैं कि indus valley civilization के वो कौन से रिलीजियस एलिमेंट्स हैं जो आज भी इंडियन रिलीजियस ट्रेडिशंस का अभिन्न हिस्सा बने हुए हैं। Continuity of religious elements. Harappa सभ्यता के कालीबंगा, बनावली, लोथल, आमरी और राखी गढ़ी से आर्कियोलॉजिस्ट को यज्ञ वेदिकाएं यानी फायर ऑल्टर्स प्राप्त हुई हैं। इन यज्ञ वेदिकाओं को ऊंचे प्लेटफॉर्म पर बनाया जाता था। इन यज्ञ वेदिकाओं से राख और चारकोल के अवशेष मिले हैं। आज भी भारतीय संस्कृति में यज्ञ वेदिकाओं का बड़ा महत्व है। हमारे सांस्कृतिक जीवन में हवन, विवाह आदि में पवित्र अग्नि के समक्ष पूजा करने की परंपरा हड़प्पा सभ्यता की सांस्कृतिक निरंतरता दर्शाती है। इंडियन कल्चर में महिलाओं को बहुत ही सम्मानित स्थान प्रदान किया जाता रहा है और भारतीय संस्कृति में मातृशक्ति की पूजा की परंपरा काफी पुरानी है, जिसकी जड़ें हमें indus valley civilization में नजर आती हैं।
indus valley civilization के लोगों को मातृ देवी का उपासक माना जाता है। यहां से मातृदेवी की टेराकोटा की कई मूर्तियां मिली हैं। इसके अलावा हड़प्पा सभ्यता में ऐसी सील्स भी पाई गई हैं जिनमें एक स्त्री के गर्भ से पौधे को निकलता हुआ दिखाया गया है। आर्कियोलॉजिस्ट ने इनकी व्याख्या गॉडेस अर्थ के रूप में की है। आज भी भारतीय संस्कृति में शाकंभरी देवी यानी मातृ देवी की धरती माता के रूप में पूजा की जाती है। गॉडेस अर्थ के अलावा indus valley civilization से हमें पशुपति शिव की पूजा का भी प्रमाण मिलता है। मोहनजोदाड़ो से हमें सेल खड़ी की एक सील प्राप्त हुई है, जिसमें एक पुरुष आकृति को सिर पर सींग का मुकुट पहने एक मंच पर योग मुद्रा में पालथी मारकर बैठा हुआ दिखाया गया है। ये पुरुष आकृति चार पशुओं, हाथी, गैंडा, भैंसा और बाघ से घिरी हुई है। आर्कियोलॉजिस्ट द्वारा इसे भगवान शिव का पहला डिपिक्शन माना जाता है। रिलीजियस स्फीयर में कंटिन्यूटी डिस्कस करने के बाद आइए अब सोशल और कल्चरल एलिमेंट्स की बात करते हैं। Continuity of social and cultural elements. Sindhu घाटी सभ्यता की महिलाएं फैशन और सौंदर्य के प्रति काफी जागरूक थीं। indus valley के शहरों के एक्सकेवेशन से हमें उनके द्वारा प्रयोग किए जाने वाले हेयर पिन, आई पेंट और फेस पाउडर, कंघी, लिपस्टिक और कॉपर मिरर आदि मिले हैं। आजकल की महिलाएं भी अपने सौंदर्य और फैशन के प्रति काफी जागरूक हैं और वे इसी प्रकार की चीजों का इस्तेमाल अपने श्रृंगार के लिए करती हैं। उदाहरण के लिए हमें indus valley civilization के कई शहरों से चूड़ियां मिली हैं। काली बंगा का तो नाम ही वहां से मिले चूड़ियों के ढेर के आधार पर रखा गया है। इसके अलावा मोहनजोदड़ो से मिली डांसिंग गर्ल ने भी अपने बाएं हाथ में ढेर सारी चूड़ियां पहन रखी हैं। ये चूड़ियां शंख से बनाई जाती थीं। आज भी महिलाओं द्वारा चूड़ी या बैंगल्स पहनना इंडियन कल्चरल ट्रेडिशन का पार्ट माना जाता है। हिंदू महिलाएं विभिन्न धार्मिक अनुष्ठानों जैसे शादी, बच्चे के जन्म के समय रंग बिरंगी चूड़ियां पहनना शुभ मानती हैं। चूड़ियों के अतिरिक्त सिंधु घाटी सभ्यता की महिलाएं तरह तरह की ज्वेलरी का भी प्रयोग करती थीं। ये ज्वेलरी गोल्ड, कॉर्नेलियन, कॉपर, लाजवर्द, टेराकोटा, अगेट और सेल खड़ी की बनी होती थी। उदाहरण के लिए मोहनजोदड़ो से प्राप्त डांसिंग गर्ल ने अपने गले में एक हार पहन रखा है। ये हार लगभग वैसा ही है जैसा आज भी महिलाएं प्रयोग करती हैं। इसी तरह वर्तमान में भारतीय महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले कंगन, झुमका या बाली जैसे आभूषणों को हम पहली बार हड़प्पा सभ्यता में ही देखते हैं। अल्लाह दीनो नामक हड़प्पाई स्थल से हमें सोने, चांदी और सेमी प्रेशियस स्टोन की ज्वेलरी मिली है।
ज्वेलरी के अलावा indus valley civilization के कई स्थलों से हमें डाइस या पासे प्राप्त हुए हैं। हड़प्पाई और आधुनिक पासे में अंतर केवल इतना है कि हड़प्पाई डाइस में एक के विपरीत दो, तीन के विपरीत चार आता है, जबकि आधुनिक डाइस में हमेशा विपरीत फेसेस का योग सात होता है। एक से छह बिंदुओं वाले ये क्यूबिकल डाइस पूरी हड़प्पा सभ्यता में पाए गए हैं। दिलचस्प बात यह है कि पाए गए अधिकांश डाइस में ज्यादा टूट-फूट नहीं है, इसलिए आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है कि संभवतः इन डाइस को कपड़े जैसे सॉफ्ट सरफेस पर खेला जाता था। ये डाइस शायद बोर्ड गेम या जुए के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। आज भी बच्चों के लूडो, सांप सीढ़ी जैसे खेलों में इन डाइस का इस्तेमाल किया जाता है। डाइस के अलावा हड़प्पा वासियों द्वारा बच्चों के लिए टेराकोटा के खिलौने भी बनाए जाते थे। उन्होंने खिलौना बैलगाड़ी बनाई जिन्हें हाथ से खींचा जा सकता था। इसके अलावा हड़प्पा वासी विभिन्न एनिमल्स के ऐसे खिलौने बनाते थे जिनके सिर वायर पर सस्पेंडेड रहते थे, जिससे उनके सिर को किसी भी दिशा में घुमाया जा सकता था। आज आधुनिक टॉयज के आ जाने के बाद ऐसे टॉयज भले ही कम दिखाई देते हों, परंतु ये बड़ा ही आश्चर्यजनक है कि हम में से अधिकांश लोग ऐसे ही खिलौनों से खेलते हुए बड़े हुए हैं। इसके साथ ही टेराकोटा की बनी हुई ये खिलौना बैलगाड़ियां हमें हड़प्पाई ट्रांसपोर्टेशन की भी एक झलक देती हैं। इन्हें आज भी हम अपने गांव में देख सकते हैं। टेराकोटा की खिलौना बैलगाड़ी के अतिरिक्त indus valley civilization से बहुत सारे ऐसे आर्टिफैक्ट्स मिले हैं जिनका हम आज भी अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं। जैसे हड़प्पा के बहुत सारे स्थानों से हमें टूटे हुए स्टोन या क्ले डिस्क मिले हैं। इन क्ले डिस्क को देखकर आर्कियोलॉजिस्ट ने अंदाजा लगाया है कि इनसे शायद हड़प्पाई बच्चे पिट्ठू नामक खेल खेलते होंगे। पिट्ठू या सेवन स्टोन्स एक लोकप्रिय स्ट्रीट गेम है जो अभी भी पूरे भारत और पाकिस्तान में खेला जाता है, जिसमें बच्चों की दो टीमें सात स्टोन डिस्क के टावर को मारकर गिराने की कोशिश करती हैं। इसी तरह लोथल से आर्कियोलॉजिस्ट को एक ग्रिड बोर्ड और टेराकोटा के टुकड़े प्राप्त हुए हैं। इससे अंदाजा लगाया गया है कि ये एक प्रकार का चेस जैसा खेल रहा होगा। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि चेस का आविष्कार भारत में हुआ था। पहली बार इसका उल्लेख सिक्स्थ सेंचुरी सीई के आसपास चतुरंग के रूप में मिलता है। इसलिए इस बात में कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि भारत में चेस का आविष्कार सबसे पहले हड़प्पा वासियों ने ही किया होगा। बटन का पहला ज्ञात प्रयोग हड़प्पा सभ्यता से हुआ माना जाता है। मोहनजोदड़ो में हमें सीपियों से बने सजावटी बटन मिले हैं। इस सिविलाइजेशन के लोगों ने अर्बन प्लानिंग, घरों के निर्माण, उन्नत ड्रेनेज सिस्टम आदि का विकास किया था। indus valley civilization की अर्बन प्लानिंग और घरों के निर्माण के तौर तरीकों के कई एलिमेंट्स हम आज भी अपने आसपास देख सकते हैं।
आइए indus valley civilization के अर्बन प्लानिंग के इन फीचर्स को एक एक करके देखते हैं। हड़प्पाई शहरों में घर और सड़कें एक खास तरह से ग्रिड पैटर्न में बनाई जाती थीं और सड़कें सामान्यतः एक दूसरे को समकोण पर काटती थीं। सामान्यतः indus valley civilization के अधिकांश शहर स्टोन या ब्रिक वॉल से घिरे होते थे। उदाहरण के लिए धोलावीरा के चारों तरफ स्टोन वॉल से किए गए फोर्टिफिकेशन का प्रमाण मिलता है। अर्बन प्लानिंग के इस प्रिंसिपल को हम आज के शहरों में भी देख सकते हैं, जिसमें घरों का निर्माण एक गेटेड कम्युनिटी कॉम्प्लेक्स की तरह किया जाता है। इसके अलावा indus valley civilization के घरों की डिजाइन के कई एलिमेंट्स हमारे घरों में आज भी दिखाई देते हैं। जैसे indus valley civilization के लगभग सभी घरों में आँगन की सुविधा थी, वैसे ही आज भी भारतीय घरों में, विशेष रूप से दक्षिण भारत में, आँगन अनिवार्य रूप से बनाए जाते हैं। दक्षिण भारत में तो घर का डिजाइन एक सेंट्रल कोर्टयार्ड को ध्यान में रखकर ही किया जाता है। जब हम indus valley civilization के घरों और आज के घरों में सिमिलैरिटीज की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि indus valley civilization के घरों में जिस प्रकार के बिल्डिंग मटेरियल का इस्तेमाल होता था, उसी प्रकार की सामग्री आज भी गांवों में घरों के निर्माण में इस्तेमाल की जाती है। जैसे indus valley civilization में शहरों में पकी मिट्टी की ईंटों का और गांवों में घरों के निर्माण में मिट्टी के ब्रिक्स का प्रयोग किया जाता था। इसी प्रकार के बटनों का प्रयोग आज भी वस्त्रों को सजाने के लिए किया जाता है। दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता की एक खास विशेषता यहाँ से मिले यू शेप के मिट्टी के चूल्हे और बेलन है। हड़प्पा निवासी खाना बनाने में इनका प्रयोग करते थे। आश्चर्यजनक रूप से हम आज भी उत्तर भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में इन मिट्टी के चूल्हों का उपयोग देख सकते हैं। इसके साथ ही हड़प्पा निवासी जिस प्रकार आटे की लोई को बेलकर चपाती बनाने के लिए बेलन का इस्तेमाल करते थे, ठीक उसी प्रकार चपातियाँ बनाने के लिए आज भी हर घर में बेलन का प्रयोग किया जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अनाज और मसालों को पीसने के लिए जिस तरह की पत्थर की चक्की या स्टोन मिल का प्रयोग करते थे, कमोबेश उसी तरह की चक्की का प्रयोग आज भी हम गाँवों में देख सकते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि अर्बनाइजेशन के वो कौन से तत्व हैं जिनका विकास indus valley civilization में हुआ था और वे आज भी हमारे नगर नियोजन का हिस्सा हैं। Continuity in urban planning. Indus valley civilization में अर्बन प्लानिंग के लिए अपने समय के हिसाब से काफी एडवांस और सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया था। इन घरों की छत के निर्माण के लिए लकड़ी की बीम और गीली मिट्टी के साथ सरकंडों का प्रयोग किया जाता था।
आज भी हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में कच्चे घर कमोबेश इसी सामग्री का इस्तेमाल करके बनाए जाते हैं। हड़प्पाई शहरों की एक अन्य विशेषता सुनियोजित ड्रेनेज सिस्टम का निर्माण था। हड़प्पा सभ्यता के लगभग सभी शहरों में पक्की नालियों का निर्माण किया गया था। इन नालियों की साफ सफाई के लिए बीच-बीच में मैनहोल भी बनाए गए थे। एक रोचक फैक्ट यह है, हड़प्पा वासियों ने घरों की छतों से बारिश के पानी को निकालने के लिए दीवारों के अंदर टेराकोटा के पाइप्स भी बनाए थे, जिनकी सहायता से बारिश का पानी घरों से बाहर निकल जाता था। हमारे आज के घरों और सड़कों के किनारे बनी नालियों में भी कुछ इसी प्रकार की व्यवस्था दिखाई देती है। indus valley civilization में पीने के पानी और नहाने की व्यवस्था बड़े पैमाने पर की गई थी। हिस्टोरियंस ऐसा मानते हैं कि धार्मिक कर्मकांड या धार्मिक मान्यताओं के कारण हड़प्पाई लोग स्नान की व्यवस्था को लेकर काफी सचेत रहते थे। हड़प्पा सभ्यता में पानी का सोर्स नदी, कुआँ अथवा तालाब हुआ करता था। मोहनजोदड़ो से बड़ी संख्या में कुएँ प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो से एक पब्लिक बाथ मिला है, जिसकी लंबाई 14.5 मीटर और चौड़ाई 7 मीटर तथा अधिकतम गहराई 2.4 मीटर है। इस स्नान घर की फर्श की जिप्सम से वाटरप्रूफिंग की गई थी। indus valley civilization की तरह आज भी भारतीय संस्कृति में किसी भी धार्मिक आयोजन से पहले नहाना अनिवार्य माना जाता है। हड़प्पावासी अपने क्राफ्ट में एक रूपता लाने के लिए मेजरमेंट को अत्यधिक महत्व देते थे। ईंटों का आकार, घरों की माप, पॉटरी के निर्माण आदि में सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अत्यंत सटीक माप और एकरूपता का प्रयोग करते थे। पूरी indus valley civilization में ईंटों को one is to two is to four अनुपात में बनाया जाता था, जिसमें दो आकार थे, घरों के लिए छोटे seven into fourteen into twenty eight centimetre और शहर की दीवारों के लिए भारी और बड़ी ईंट जिनका आकार ten into twenty into forty centimetre होता था। वर्तमान समय में हम लगभग इसी अनुपात और आकार में बनी ईंटों का प्रयोग घरों को बनाने के लिए करते हैं। कंक्लूजन, indus valley civilization के कल्चरल एलिमेंट्स की वर्तमान भारतीय सांस्कृतिक तत्वों के साथ सिमिलैरिटीज को हम आसानी से देख सकते हैं। 3000 से 2000 बीसीई के आसपास विश्व में मेसोपोटामिया, इजिप्शियन, चाइनीज और indus valley civilization का जन्म हुआ। लेकिन इनमें से चीन और इंडस सिविलाइजेशन को छोड़कर कोई भी सभ्यता अपने कल्चरल एलिमेंट्स को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाई। indus valley civilization इसीलिए विशिष्ट मानी जाती है क्योंकि इसके कल्चरल एलिमेंट्स आज भी भारतीय संस्कृति का अभिन्न हिस्सा बने हुए हैं।
इसके अतिरिक्त दो ऐसी चीजें और हैं जो indus valley civilization में भी पाई जाती थीं और आज की भारतीय संस्कृति में भी समान रूप से पाई जाती हैं। इनमें से पहली है अहिंसा का मूल्य। सिंधु घाटी सभ्यता के निवासी मूल रूप से शांतिप्रिय लोग थे। इसका कारण यह है कि इतने बड़े क्षेत्र में विस्तृत सभ्यता की सुरक्षा के लिए जिस प्रकार के हथियारों की आवश्यकता थी, वे indus valley के किसी भी शहर में इतने बड़े पैमाने पर नहीं मिले हैं, जिनसे यह अंदाजा लगाया जा सके कि हड़प्पाई लोगों ने किसी प्रकार की सेना का निर्माण किया था। अतः आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है कि indus valley civilization के लोग सामाजिक समरसता और शांति को अधिक महत्व देते थे। भारत में भगवान बुद्ध और महावीर जैन के अहिंसावादी दर्शन में भी इन विचारों की निरंतरता को देखा जा सकता है। अहिंसा का ये विचार आज भी भारत का एक सांस्कृतिक मूल्य बना हुआ है। दोस्तों, एक दूसरा एलिमेंट जो indus valley से लेकर अब तक कंटिन्यू बना रहा है वो है हम खुद। हाल के दिनों में ही राखी गढ़ी की महिला के स्केलेटन से लिए गए डीएनए के जेनेटिक रिसर्च ने यह साबित कर दिया है कि indus valley civilization के लोगों का डीएनए आज के भारतीयों के डीएनए के समान है। यहां इतना जरूर है कि आज के भारतीयों में बाहर से आने वाले लोगों का डीएनए भी पाया जाता है, परंतु इसमें आज भी इंडस जीन के स्पेसिफिक फीचर्स पाए जाते हैं। ऐसे में क्या indus valley civilization के डिक्लाइन से ज्यादा इसकी कंटिन्यूटी इंपॉर्टेंट नहीं हो जाती? आपका इसके बारे में क्या कहना है? हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।